नालंदा मेडिकल कॉलेज के एक्जामिनेशन कंट्रोलर और फार्मा कोलोजी डिपार्टमेंट के एचुरी डॉक्टर संजय कुमार रहस्मे तरीके से लापता हैं इंस्पेक्शन के लिए निकले थे पर लॉट कर नहीं आए शाम से कहां है कोई यता पता नहीं ये कार डॉक्टर संजय कुमार की है जो गांधी सेतु से बरामत की गई यहां तक की डॉक्टर संजय कुमार के मोबाइल की लास लोकेशन भी पतना के गांधु सेतु पर ही मिली है सबसे बड़ी बात डॉक्टर का मोबाइल और चश्मा कार के अंदर ही रखा हुआ मिला है इन चीजों की बरांदगी ने मामले को और भी रहस्में बना दिया है इस मामले में लापता डॉक्टर संजय कुमार की पतनी प्रोफेसर सलोनी ने गुरुवार को पतना के पत्रकार नगर्थाने में लिखर शिकायत दर्च की उन्होंने डॉक्टर के अभरन की आश्रंग का जिताई है पुलिस ने IPC की धारा 365 के तहट अभरन की FIR दर्च की है परिजन अभरन की आश्रंग का जता रहे हैं हलाकि फिरोती को लेकर किसी तरह का फोन कॉल नहीं आया बताया जा रहा है कि करीब एक घंटे बाद पतनी ने डॉक्टर संजय कुमार को फिर से उनकी मुबाइल नंबर पर बात करने के लिए कॉल किया वो जानना जाती थी कि उनकी पती कहा तक पहुँचे है मगर उस वाक्त उनके पती ने कॉल रिसीव नहीं किया यहीं हाल अगले दो धाई घंटे तक चलता रहा कई दफा कॉल करने के बाद भी उनकी पती ने कॉल रिसीव नहीं किया तब प्रोफिसर सलोनी ने पती के ओफिस और उनके डिपार्टमेंट से जुड़े लोगों को कॉल किया मगर वहां से कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई इस मामी पर पतना सधर की एस पी काम्या मिश्वा ने कहा कि कंप्लेंट मिलने के बाद से ही पुलिस टेम जाज कर रही है अभी जो है उनकी missing कंप्लेंट हमारे पास आई है तो अभी हम पूरा effort ले रहे है उनको खोजने का यहाँ पर गंगा ब्रिज में उनकी गाड़ी लगे हुई थी और उनकी दो फोन्स जो है वो यहीं पर हमें मिले थे तो विया कॉपरेटिंग विद फाइमिली और जल से जल जैसे भी होता है जो भी कंप्लूस से प्रूव होता हम आपको ब्रीफ कर देंगे कि अच्छा आपको ब्रीफ कर दो जो खुब हो झाल जापको थाल जापको झाल जापको झाल जापको झाल जापको जापको भी होता है